चीटिंग या नकल करना। आपने अपनी लाइफ में कभी ना कभी तो चीटिंग ज़रूर की होगी, चाहे वो स्कूल में हो, कॉलेज में हो, बिजनेस में हो या लव अफेयर हो, तो कहीं ना कहीं चीटिंग तो ज़रूर की होगी।
अरे बाप रे ये तो धोती खोल रहा है।
और ये स्पेशली देखा जाता है एग्जाम्स में फेल होने की वजह से, फेल होने का डर होता है। इसलिए आजकल बच्चे पढ़ने की जगह इस चीज़ में दिमाग लगाते हैं कि चीटिंग कैसे की जाए बिना पकड़े, और बहुत सारे क्रिएटिव्स भी निकालते हैं, जैसे पेन में लिखना, बॉडी पार्ट्स में लिखना, पेंसिल बॉक्स के अंदर लिखना और पता नहीं क्या क्या। इनफैक्ट टेक्नोलॉजीज़ का भी काफ़ी यूज़ किया जा रहा है, जैसे ब्लूटूथ स्पीकर लगा के, स्पाईवेयर लगा के, और चैट जीपीटी का भी यूज़ किया जा रहा है। इंडिया में मे भी अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ है, बट दिन दूर नहीं जहाँ चैट जीपीटी भी चीटिंग के लिए यूज़ की जाने वाली है।
ज़ोर ज़ोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे।
लेकिन मैं आपको चीटिंग का लेक्चर देने नहीं आई हूँ, मैं आपको ये बताने आई हूँ कि अगर आप Uttrakhand में एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स देने का सोच रहे हो तो cheating would not be an good option, because वहाँ पे अब एक ऑर्डिनेंस पास हुआ है जिसमें Anti Copying Laws, नकल विरोधी कानून पास हुआ है, जिसमें बहुत ही स्ट्रिक्ट प्रोविजंस और अभी तक का इंडिया का सबसे स्ट्रिक्ट प्रोविजंस बताया जा रहा है चीटिंग को लेके, जिसमें 10 करोड़ तक का फ़ाइन, लाइफ टाइम इम्प्रिजमेंट और, अ, प्रॉपर्टी अटैच करने के भी प्रोविजंस दिए गए हैं कॉपी कैट माफिया के लिए। तो आप वहाँ पे अगर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स देने का सोच रहे हो, थोड़ा सोच समझ के चीटिंग करना। मैं तो सजेस्ट करूँगी चीटिंग मत ही करना और पढ़ लेना, क्योंकि इम्प्रिजमेंट भी हो सकती है।